हलो स्टूडेंट्स वेरी वाउम वेलकम टो इंफिनिटी लर्न नीट बाइशी जतना है बहुत-बहुत स्वागत आपका हमारे अमेजिक प्लैटफॉर्म पे बच्चे बहुत ही पैनिक की सिचुएशन में है जब से ये सुना है कि कमेटी ने अपनी रिपॉर्ट को सब्मिट कर दिया है बट मेरे प्यारे बच्चो रिपॉर्ट तो सब्मिट हो चुकी है लेकिन दोहजार पच्चिस में क्या possible solutions उस पे काम किया जा सकता है ये बात अभी decide होनी बाकी है because NTA first of all जो कमेटी है वो रिपॉर्ट को सब्मिट करेगे सुप्रिम कोड को सुप्रिम कोड उस पे अपना verdict देंगे then finally NTA को directions मिलेंगी and then finally वो changes जो है incorporate करे जाएंगे तो जो मेरे बच्चे 2025 वाली students है panic mode में आ चुके है panic button press on कर चुके है उसको release कीजिए क्योंकि आपके सामने लेकर किया रहे हैं क्या actual में हम expect कर सकते हैं चार major points पे बात हो रही है जो proposal है उसमें बात करे गई है number one multi stage में paper होने की संभावना जताई जा रही है होने कहा है कि जो possible solution है वो एक ये भी है कि हम paper को two tier में क्यों ना करा ले अब two tier का मतलब क्या है समझेगा कि पहले आप सारे बच्चों का एक pre examination ले प्री में जो जो बच्चे क्वालिफाई करेंगे उसका हम एक mains exam ले ले चीक है इसी को आप two tier कहते हैं अब आप सोचिए कि अगर पहले सारे बच्चों का एक pre exam होगा और उस exam को अगर हम online mode में convert करके लेते हैं तो problem यह है कि 25 लाख बच्चों को accommodate करने के लिए क्या हमारे पास proper infrastructure है क्या हमारे पास उतने computer centers हाल फिलाल मौजूद है जिसमें कि हम उस सारे बच्चों का paper ले सके एक बहुत बड़ा question है यह कि क्या ऐसा infrastructure अगर हुआ then there is a possibility बट इस साल अभी तक तो ऐसा infrastructure है नहीं क्योंकि JEE के students का जो number है वो half है and JEE वाले बच्चों का exam भी multiple times कराना पड़ता है क्योंकि उतने computer center हमारे पास में नहीं है तो इस बात को इस fact को इस logic को अगर हम देखे तो neat exam में इस mode के होने की chances इस साल बहुत है minimum हो जाते है second point है कि paper को completely CBT mode में या hybrid mode में convert किया जाए again जो main problem थी वो यही थी कि क्योंकि paper मेरा offline है pen and paper base है तो paper को transport करना पड़ता था first of all printing press में भेजेंगे paper को printing press पे leak होने की chances है then उसको transport करेंगे respective centers में respective banks में उसको रखा जाएगा वो एक major problem है जो center है वहाँ से उसको निकालना उसको school तक ले करके जाना that also involves a transport process तो बहुत सारे stakeholder होने की वज़े से paper leak होने के संभावनाई भढ़ जाती है इसलिए हम CBT mode को incorporate करना चाहते है ये committee ने suggestion दिया है लेकिन again क्या CBT mode को accommodate करने के लिए इस साल हमारे पास infrastructure मौजूद है answer is no second है आपका hybrid hybrid का मतलब क्या हुआ जी paper को digitally करा लो लेकिन जो OMR sheet है वो आप physically भेज दीजे तो आप सोचे अगर paper को ही digitally कराना है तो इसमें और CBT में कुछ difference है नहीं OMR sheet में तो क्या ही leak होगा भई लीक तो actually paper में ही होता है तो इससे problem यह है कि same आपका hybrid and CBT same चीज हो जाती है multi stage same चीज हो जाती है जैसे ही infrastructure develop हो जाएगा जैसे ही हमारे पास इतने computer centers मौजूद हो जाएंगे जिसमें हम बच्चों का accumulate कर सकते हैं definitely इस method को हम incorporate कर पाएंगे but not for 2025 तो panic button को थोड़ा सा off कीजिए third point पे आते हैं attempt limit जो बच्चे बहुत परिशान हो रही है बहुत सारे मेरे ऐसे बच्ची हैं जो dropper students हैं और जो पिछले 3 साल 4 साल से drop कर रहे हैं उनको यह डर लग रहा है क्या इस साल attempt limit को reduce कर दिया जाएगा क्या इसको tap किया जा रहा है so answer is सुनिएगा बहुत इध्यान से अगर attempt limit पे रोक लगानी होती तो 2024 का exam होने के बाद ही बहुत जल्दी इस पे action लेकर के लगा दी जा चुकी होती अभी तक कुछ इस पे रोक नहीं लगाए गई है secondly बच्चे को ये भी डर है कि मैं upper age limit में कुछ भी बार नहीं रखा हुआ है क्या उसको भी हटा दिया जाएगा क्या कुछ बार सेट कर दिया जाएगा ये possible solutions है 2026 के लिए for sure है लेकिन 25 में जो बच्चे अलड़े तयारी करने के लिए आगे अगरसर हो चुके हैं ऐसे भी बच्चे हैं जो B.S.C. छोड़ करके बीटेक छोड़ करके अपनी कोई आयरुवेदा या होमेपैथे में admission हो रहा था उसको छोड़ करके लग गए हैं exam में वापस exam देने के लिए तो उन बच्चों के साथ बहुत ही ये injustice की situation हो जाएगी कि अब इस moment पे नवंबर में जब सारे admissions close हो चुके हैं अब हम attempt बार लगा दें तो मुझे लगता है 2025 में इसके होने के chances बहुत कम है 26 में of course इसको consider किया जा सकते है and this is a good possible solution also to reduce the number of students ओके number next point आपका pattern change होने की कितने संभावनाई है देखे pattern change आपका COVID के situation में pattern को change किया विया था पहले आपके 45 questions per subject आते थे माने 90 questions आपके biology के 45 जिस 45 chemistry कोई उसमें आपको choice नहीं दी जा रही थी लेकिन COVID वाले situation में देखने को आया कि बच्चों के पास उतना books नहीं है, बच्चे बाहर नहीं जा सकते हैं mentally भी वहुत ही, एक अलग traumatizing situation में आ चुके हैं तो उसको ease out करने के लिए paper को थोड़ा easy भी बनाना शुरू कर दिया था pure NCRT centric paper आपका सिर्फ COVID के बाद से ही आना शुरू हुआ है पिछले चार साल से हम इस paper का pattern को देख रही है पिछले चार साल से completely NCRT centric paper को हम देख रही है तो इस situation के चलते रहते हैं, section A, section B आपका बना था section A में 35 question compulsory है, section B में 15 question जिसमें आपको choice मिल रही है 10 question आप कर रहे हैं, 5 आप छोड़की आ रही है time भी बढ़ाया गया, 3 घंटा 20 मिनट के आ गया तो अब इसके fair chances है कि paper को वापस से 3 घंटे में कर दिया जाए and जो questions का number है वो भी reduce करके 45 compulsory questions आपके कर दिये जाए इसके fair chances आपके बनते हैं इस साल में तो 2024 से जो हमें सीख मिली है, उस से 2025 में जो implementation है यह जो four points represent कर जा रही है through the committee मुझे लगता है इस point के accept होने के पूरे पूरे chances है कि आपकी जो choice है उसको हटा दिया जाएगा तो हमें जो तयारी करनी है वो इसी प्रकार करनी है ताकि हम कैसा भी question आये, चाहे paper का level थोड़ा difficult की side क्यों न चला जाए physics को थालका difficult क्यों न बना दिया जाए chemistry को एकदम deep concepts क्यों नहीं पूछ लिये जाए biology को थोड़ा lending क्यों नहीं कर दिया जाए but still we will be able to solve the questions यहापर second game आता है time management का वो बहुत एक crucial role play करने वाला है अभी हम एक easy situation में थे कि 15 question में से 5 तो छोड़ नहीं है कोई भी 10 हम उठा लेंगे और time भी 3 घंटा 20 minute आपको मिल रहा है तो इस साल मुझे लगता है कि जो time management है उस पे भी आपको work out करने की बहुत जादा सक्त requirement पड़ेगी और अपने concepts को भी बहुत असे से strong करने की बहुत जादा आउशकता पड़ेगी तो इन दो चीजों पर ही focus रखिए panic button सिर्फ इन दो चीजों के लिए on रखिए, बाकी चीजों के लिए off कर दीजिए, बहुत ही जल्दी Supreme Court अपना इस पे verdict भी दे देगा and आप देखना मुझे लगता है more likely, most likely इन चीजों के उपर नहीं बट इस पे तो definitely कुछने कुछ निकल के जरूर आएगा, thank you so much for watching this video, इसको share करना अपने सावे friends के साथ में, जो अभी भी panic button को on करके, बैठे जिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में, till then take care of yourself be happy, be healthy, bye बच्चो